हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं किशन अगरकर और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल Agarkar Special. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। यदि आपको video edit करना है, merge करना है, कट करना है या फिर इन सारे को एक साथ करना है, वो भी Full Hd में, तो इस video को लास्ट तक देखिए। वीडियो लास्ट तक देखने के बाद आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स, हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस रेड वाले बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको क्या है ना फ्रेंड्स, अगर video edit करते होंगे, कट करते होंगे, merge करते होंगे तो आपको परेशानी ये होती होगी। वैसे तो कई सारे ऐप्स हैं, लेकिन उन सारे ऐप्स से होता क्या है कि आप यदि एडिट कट पेस्ट करते हैं तो Full Hd में वो नहीं आ पाता है। यानी एडिट कट पेस्ट करने के बाद उसका जो होता है एमबी वो कम होकर के, यानी दो सौ एम बी का वीडियो था तो वो बीस एम बी या पचास एम बी का हो जाता है। अदरवाइज़ किसी किसी में अगर एम बी ज़्यादा भी रहता है फिर भी उसका क्वालिटी जो है ख़राब हो जाता है। ऐसे में आपको लगता है कि कोई ऐसा ऐप हो जिसमें Full Hd में कट होकर के सेव हो जाए, merge हो जाए ऐसा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वो कौन सा ऐप है फ्रेंड्स और कैसे उससे हम यूज़ करेंगे, उसका सही उपयोग किस तरह से करेंगे, उसको कैसे सेव करते हैं, इसकी सारी जानकारी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए सबसे पहले उस ऐप के बारे में बात करते हैं जिससे ये सब होता है। आपको अपना इस तरह से प्ले स्टोर जाना है, उसके बाद वहाँ पे सर्च करना है और सर्च बार में लिखना है A N D R O V I D, AndroVid लिख करके सर्च कर देना है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो फर्स्ट में आ गया मेरा ये, जिसको हमने पहले से इंस्टॉल कर रखा है, इसलिए यहाँ पे ओपन का ऑप्शन नज़र आता है। आप देख सकते हैं, अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया होगा तो आपका यहाँ इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, तो आप इसको इंस्टॉल कर लें। मैंने इसको इंस्टॉल कर रखा है, मैं इसको ओपन करता हूँ। फाइनली ऐसे ओपन पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने जो है वो इसका कुछ इस तरह का यहाँ पे शो करने लगेगा। अब आपको क्या करना है बस फ्रेंड्स, आपको video edit करना है। सिंपल यहाँ पे वीडियो पे टच करना है और उसके बाद जो भी वीडियो आपको एडिट करना है उसको चूज कर लेना है। सपोज that अगर हमको इस वीडियो को एडिट करना है, मैंने इसको टच किया, अब यहाँ पे देख सकते हैं ये वीडियो स्टार्ट हो गया।
अब इसको क्या करना है आपको, इस वीडियो में से आपको जहाँ भी कट पेस्ट जो भी करना है या merge करना है या कुछ भी करना है उसका सारा ऑप्शन दिया है। फर्स्ट में आप देखते हैं ये एडिट का है, इस पर आपको क्लिक करके video edit करना है। जैसे देखिए रेशियो क्या होना चाहिए, फिल्टर अगर चेंज करना चाहते हैं, स्टिकर कोई ऐड करना चाहते हैं, देखिए इस तरह से कुछ भी स्टिकर अगर आप लगाना चाहते हैं किसी भी प्रकार का स्टिकर, तो यहाँ से उसको ऐड कर सकते हैं। फिर म्यूजिक अगर डालना चाहते हैं यहाँ से तो वो भी आप यहाँ यहाँ से आपको मिल जाएगा बहुत सारे म्यूज़िक्स। उसके बाद जो है म्यूज़िक के बाद टेक्स्ट अगर कुछ लिखना है तो वो भी कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर नहीं लिखना है तो बैक ले लीजिए, सीधा सीधा एग्जिट कर लीजिए। उसके बाद ये मतलब एग्जिट करना तो बाहर आ जाता है। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं क्रॉप स्पीड यानी स्पीड घटाना बढ़ाना तो यहाँ से कर सकते हैं। ये सारा तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब आगे क्या है, इसमें बैक लेना, अगर आपको कुछ भी नहीं करना तो सिंपली बैक चले आना, एग्जिट कर लेना है यहाँ से। उसके बाद जो है आपके सामने अगला जो ऑप्शन रहता है वो ये रहता है कि यहाँ पे आप इस ऐप में आकर के देख सकते हो आपको जो है कई सारे। फिर अगर ट्रिम करना है तो यहाँ से ट्रिम कर सकते हैं इस तरह से। ट्रिम नहीं करना तो बैक आ जाइए। म्यूजिक ऐड करना है तो आपको बता ही दिए थे। merge करना किसी वीडियो के ऐड करना है तो सिंपली यहाँ पे टच कीजिए और आपको जो भी वीडियो पहले या पीछे जहाँ भी डालना है उसको आप चूज करके यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके उसको भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हमको नहीं करना है इसलिए मैंने अच्छा रिवर्स रिवर्स करना है तो वो भी कर सकते हैं आप। ग्रैब वीडियो यानी कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे फ्रेंड्स। तो ये थी आज की जानकारी इस ऐप के बारे में। और कुछ जानना है तो हमें कमेंट करना, कोई समस्या होता है तो। बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक अच्छी खबर के साथ। तब तक के लिए जहाँ पर रहिए फ्रेंड्स खुश रहिए। जय हिंद।